बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन आज के हमारे विशेष कार्यक्रम में अध्यात्म और ज्योतिष पर। हम लगातार मेष से मीन राशि तक की हम जो चर्चा है, वार्षिक राशिफल है, उसको लेकर हम चर्चा कर रहे हैं। आज हम इस कार्यक्रम के दौरान हम लोग कन्या राशि पर बात करेंगे। लगातार मेष से और मीन पर चर्चा आरंभ है। इस सीरीज में जहां कन्या राशि की बात करेंगे, कन्या राशि के लिए 2023 खत्म होने करके 2024 के आरंभ में क्या स्थितियां बनी रही, आपके कामकाज को लेकर के, आपकी नौकरी को लेकर के, आपकी लव लाइफ को लेकर के, आपके वैवाहिक जीवन को लेकर के, आपके कहीं ना कहीं हर प्रकार का जो ऑल ओवर आपका फील्ड है उसमें किस प्रकार की नई संभावनाएं आपको 2024 में दिखाई दे रही है। 2023 की जो पेंडिंग वर्क है, क्या वो 24 में पूरे हो पाएंगे? क्या 2023 में जो सपने थे क्या वो अब सच होने के समय उसका आ चुका है 2024 के अंदर? मिला जुलाकर क्या संभावनाएं बनती हैं 2024 में, उसी को लेकर हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा निवेदन भी रहेगा, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको आने वाली अपडेट्स मिलती रहेंगी। कन्या राशि क्या है बड़ा 2024 के अंदर? देखिए, ग्रह स्थितियों को हम लोग यहां पर देखें तो 2023 के मुकाबले 2024 एक बड़ी संभावना को लेकर के आ रहा है। 2024 2022 <clears throat> और 23 की अपेक्षा देखें तो 2024 बहुत बहुत खास। क्या क्या खास यहां पर है, क्या क्या बड़ी भविष्यवाणी यहां पर आएंगी 2024 के अंदर, जो काम आपके होने ही होने हैं उसको हम लोग यहां पर डिस्कस करेंगे। 2024 बड़े कार्यों की सफलता के संकेत यहां पर लेकर के आ रहा है। प्रारंभिक स्थिति में हम लोग देखें तो जनवरी में राशि थर्ड भाव के अंदर रहेंगे। निश्चित रूप से मेहनत तो बढ़ेगी, लेकिन मेहनत के अनुरूप आपको उसका प्रतिफल भी प्राप्त होगा। रहमत भी रहेगी, और मेहनत बुरी बात नहीं है, रहमत होना उससे और अच्छी बात है। मेहनत जब रंग लाती है तो बहुत निखर करके आती है। अपने हाथों से बनाया हुआ भोजन, उसका स्वाद ही कुछ और होता है। इसलिए 2024 की हम जो स्थिति यहां पर देख रहे हैं वो बहुत अच्छी है। खासकर 1 मई तक की जो स्थिति है उसमें काफी बड़े काम होने वाले हैं। इसको आप नोट कर लीजिए जो कन्या राशि के जातक इस समय देख रहे हैं। 1 मई से पहले कई बड़े काम यहां पर होंगे। घर के जो सपने थे वो अब सपने नहीं, वो सच में तब्दील हो जाएंगे, वो पूर्ण होते हुए यहां पर नजर आएंगे। आप अपना घर ले सकते हैं, फ्लैट खरीद सकते हैं, नई प्रॉपर्टी, नई लैंड आप खरीद सकते हैं, एग्रीकल्चर के लिए हो चाहे अपने इन्वेस्टमेंट के तौर पर देख रहे हैं, तो ये यहां पर काम आपका होना निश्चित हो चुका है। आप नई गाड़ी लेने का सोच रहे हैं, वाहन की एंट्री आपके परिवार में होने वाली है, एक नया वाहन आपको मिल सकता है।
कहीं ना कहीं काफी अच्छा ये समय रहने वाला है। नए व्यापार की शुरुआत करने के लिए समय बहुत बेहतर है। पैतृक प्रॉपर्टी का लाभ भी कन्या राशि को 2024 के अंदर मिलेगा। अगर किसी प्रकार की पैतृक प्रॉपर्टी का कोई विवाद चल रहा था, कोई समस्याएं, कोई आपको वहां पर समस्याएं फेस करनी पड़ रही थी, तो वो खत्म होकर के आप उस पर जो है थोड़ा फोकस करें, आपको पूर्ण रूप से वो मिलने वाला है। अगर स्वास्थ्य की बात करें <clears throat> तो वैसे तो सामान्यतः यहाँ पर मध्यम रहने वाला है, लेकिन फिर भी स्वास्थ्य का थोड़ा सा ख्याल आपको रखना अनिवार्य हो जाता है, क्योंकि राहु की दृष्टि और केतु ऑलरेडी वहां पर बैठे हुए हैं, इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखने की बात है। और साथ ही साथ भगवान शिव का पूजन आप करते रहें, नियमित जल चढ़ाएं, स्फटिक और पारद का शिवलिंग घर में ही रख लें तो बहुत अच्छा है। बहुत सारे लोग कहते हैं क्या रखना चाहिए घर में? बिल्कुल रखना चाहिए, हम खुद रखे हुए हैं, निश्चित होकर रखे, कोई दिक्कत नहीं। अगर हम बात करें तो 14 से लेकर 29 जून तक दसम स्थान पर आपके बुध आ जाएंगे और ये आपका भद्र महापुरुष, पंच महापुरुष राजयोग में से एक राजयोग है, वो यहां पर निर्माण होगा। इस कार्यकाल में, इस कार्यखंड में, इस समय के अनुरूप आप देखें तो आपको कोई नए काम की बड़ी संभावनाएं यहाँ पर बनती हैं। और साथ ही साथ आप ये भी इसको इस तरह से भी देख सकते हैं कि आपका कोई नया स्टार्टअप शुरू हो सकता है, आपके लग्जरी संसाधन को ये बढ़ाने वाला हो सकता है। हो सकता है इस दौरान आप कोई बड़ा बंगला खरीदें, हो सकता है आप इस दौरान कोई बड़ी कार खरीद लें। तो ये सुख साधन भी जुटाने में यहाँ पर ये समय आपके लिए अच्छा रहेगा। खासकर जो वकालत के फील्ड में, खासकर जो पत्रकारिता के फील्ड में, खासकर जो बैंकिंग सेक्टर में है, खासकर जो मैकेनिकल के क्षेत्र में, उन लोगों के लिए बड़ी संभावना है। एडवोकेट जो हैं उन लोगों के लिए बड़ी संभावना यहाँ पर लेकर के आ रहा है। और जो भी व्यापार से जुड़े हुए, चाहे आपका छोटा सा होलसेल का व्यापार है, रिटेल का व्यापार है, उन लोगों के लिए ये बहुत अच्छा समय है। कोई ठेली लगाता है उसको भी अच्छा लाभ मिलेगा, किसी की दुकान है उसको बहुत बेहतर प्रदर्शन मिलेगा। ये इस पर भी निर्भर करता है कि आपकी जन्म कुंडली में बुध किस स्थिति में बैठे हैं, व्यापार की आपकी जन्म कुंडली में संभावनाएं क्या है, ये उस पर भी डिपेंड करता है। लेकिन कुल मिलाकर गोचर का फलादेश देखा जाए तो गोचर में यह समय ये आपके अनुरूप होने वाला है। घर परिवार में कई नई खुशियां आ सकती हैं, कई नए प्रोग्राम हो सकते हैं, कई मंगल जो मांगलिक कार्य हैं वो हो सकते हैं, धार्मिक अनुष्ठान आपके इस पीरियड में हो सकते हैं। खासकर मई से पूर्व का भी यह समय आपके लिए इस प्रकार से मिला जुलाकर बहुत बेहतर देखा जा सकता है। नई यात्राओं के संयोग है, देश देशांतर की यात्राएं हो सकती हैं, विदेश भी जा सकते हैं। अगर वहां पर सेटलमेंट की व्यवस्था आप चाह रहे हैं तो उसके लिए भी अच्छे योग बन रहे हैं। प्रॉपर्टी खरीदने के लिए ये बहुत अच्छा समय है, प्रॉपर्टी में निवेश करने के लिए अच्छा समय है, गोल्ड में निवेश करने के लिए अच्छा समय है, शेयर मार्केट के अंदर निवेश करने के लिए बहुत अच्छा समय है। तो ये बहुत बेहतर समय है, आप इस समय आपको इसका लाभ मिलेगा, बहुत अच्छा है। 23 सितंबर से 9 अक्टूबर तक हम देखें तो लग्न में फिर से भद्र महापुरुष योग का राज बनेगा, राजयोग बनेगा भद्र महापुरुष, ये जबरदस्त लाभ देगा।
खासकर शेयर में, गोल्ड में, इनमें निवेश करने के लिए बहुत अच्छा समय है। व्यापार को बढ़ाने के लिए इस समय बहुत अच्छा समय है। इन्वेस्ट की दृष्टि से देखा जाए तो ये कालखंड आपके लिए उत्तमा उत्तम हो सकता है। जो कुछ करना है बस कर दीजिए, समय आपके अनुकूल है। और जिस समय हवा भी उसी दिशा में चल रही हो और आप भी उसी दिशा में चल रहे हैं तो गति और बढ़ जाती है और अनुकूलता हो जाती है, आपको मेहनत कम करनी पड़ती है और उसके प्रतिफल परिणाम आपको अच्छे से अच्छे मिलते चले जाते हैं। यह समय ऐसा है कि ताबड़तोड़ बुधदेव यहां पर फैसले लेंगे, क्योंकि बुध राजकुमार हैं, युवा हैं और ताबड़तोड़ फैसले होंगे। अनेक रुके हुए पेंडिंग काम सब धड़ाधड़ फाइल साइन होते चले जाएंगे, नए कॉन्ट्रैक्ट मिलते चले जाएंगे, नए आपको जो है मित्र मिलेंगे, नए कारोबारी मिलेंगे, आपका सारा सेटअप बढ़ता चला जाएगा। अगर हम बात करें यहाँ पर जो नौकरी करने वाले हैं, नौकरी पेशा वाले हैं, छोटे मोटे व्यापार करें, उनको तो बहुत अच्छा ही रहेगा, लेकिन नौकरी वालों को भी यहाँ पर तब्दीली हो सकती है, उनको बड़ा पद मिल सकता है, ठीक है, उनका ट्रांसफर अनुकूल हो सकता है। लव लाइफ से जुड़े हुए यहाँ पर संभावना को देखो तो उनको अच्छी सफलता मिलेगी। तो ये बड़े अच्छे यहाँ पर जो है लाभ के संकेत मिल रहे हैं। 7 से 25 मार्च तक यहाँ पर बुध नीच स्थिति में होंगे, तो वहां पर वाणी का संयम रखना है। आप कहे कुछ और रहेंगे, आपके शब्दों का अर्थ कुछ और निकाला जाएगा, आपस में तनाव की स्थिति हो सकती है, वाद विवाद हो सकता है, इसलिए वाणी पर पूर्ण संयम रखें, वरना आपके अपने हाथों से आपके काम बिगड़ सकते हैं। अगर उसके बाद हम शनि की स्थिति को मिला जुला कर देखें तो षष्ठम भाव पर रहेंगे। इस बार स्थान वृद्धि करो शनि, आप समझ सकते हैं कि कर्ज से मुक्ति आपको मिल सकती है। आपने जो लोन लिया हुआ है या किसी से वैसा कर्जा लिया हुआ है, वो यहाँ पर चुकता करने का समय है। आप 2024 के अंदर पूरा प्रयास कीजिए, ये खत्म हो जाएगा आपके लिए। इसके लिए आपको जो है ऋणमोचन मंगल स्तोत्र का पाठ करें तो भी अच्छा है। किसी से आपकी शत्रुता दुश्मनी हो चुकी थी तो वह उसको भी खत्म करने का इस समय। कुल मिलाकर के 2024 के अंदर देखा जाए तो आपका ऋण, रिपु और शत्रु, ऋण, रोग और शत्रु, ये तीनों ही खत्म होने की संभावना है। इस प्रकार से मिला जुला यह समय आपके लिए बहुत बेहतर अच्छा रहने वाला है। तीन मुखी रुद्राक्ष धारण कर सकते हैं और गणपति भगवान की उपासना पूजा करें। भगवान गणेश जी के मंदिर में कम से कम महीने में एक बार जाकर लड्डू का भोग जरूर लगाएं। आप सबको 2024 की अग्रिम शुभकामनाएं।